है नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक और नहीं और एक्साइटिंग वीडियो में दोस्तों आज की वीडियो का थोड़ा साल आगा लेकिन काफी इंट्रस्टिंग है आज हम कंपेर करने वाले 2016 के फ्लैक्शिप डिवाइस को 2019 के मिड्रेंज डिवाइस के साथ तो यह है गूगल पिक्सल और यह है वीडियो वी 15 प्रो चलते हैं देखते हैं कि 2016 का फ्लैक्शिप स्मार्टफोन क्या 2019 के कर जाएगा देखते हैं मिड्रेंजर कितने पारफुल होगा हैं तीन साल के अंदर अंदर तो दोस्तों सबसे पहले हम लुक से बात कर लेते हैं तो देख सकते हो वीडियो वी 15 प्रो अंडाव्टेटली पिक्सल से जादा सुन्दर लगता है पीछे की तरफ से भी और आग प्रेक्टर है वो मुझे पिक्सल का जादा अच्छा लगा क्यूंकि वीव वी 15 प्रो थोड़ा बड़ा डिवाइस है एस कंपेर डू गूगल पिक्सल क्यूंकि गूगल पिक्सल में आपको पांच इंच की डिस्प्ले देखने को मिल जाती है और यहां पर आपको फुल व वी 15 प्रो में आपको 48 मेगा पिक्सल का कैमरा देखने को मिल जाता है और जो फ्रंट कैमरा है वो फ्रंट साइड में तो नहीं है वो पॉप अप होके निकलता है कुछ इस तरीके से तो यह फंक्शनालिटी तो गूगल पिक्सल में नहीं है गूगल पिक्सल में नॉर्मल क यह रिसाब से बट मुझे डीटेल वाइस Google Pixel की फोटो जादा चलेगी ऐस कमेड़ वीवो वी 15 प्रो क्यूंकि Google Pixel का जो लेंस है वो काफी वाइड एंगल है ऐस कमेड़ वीवो वी 15 प्रो तो Google Pixel यहाँ पे तीन साल बात भी वीवो वी 15 प्रो से जीत जाता है अब यहाँ पर मैं बात करता हूं गेमिंग में और परफॉर्मेंस में तो गेमिंग वाइज यहाँ पर मैं Google Pixel पर अभी पब्गी खेल रहा हूं और प्रस्ट मी इतनी स्मूध पब्गी मुझे अपने आईफोन में भी नहीं लगी खेलने में और अपने आईपैड में भी नह कुछ जादा ही स्मूध चल रही है इस टाइम पर बहुत कमालगी लग रही है एकदम बटरी स्मूध जो बोलते है न वह परफॉर्मेंस मुझे यहाँ पर देखने को मिली है अब यहाँ पर मैं बात कर रहा हूं वीवो वी 15 प्रो में खेल रहा हूं आप लोग देख सकते ह कर के और देख सकते हो कि गूगल पिक्सल्में में कितनी स्मूध चल रही है यह गेम यहाँ पर जो धोनो स्मार्टफॉन हैं दोनों ही मैक्स ग्राफिक्स पर पबड़ियू को खेल रहे हैं और चीरी पे जkeln जो मुझे एक्सपीराइट आप जैद अच्छा मिल रहा है वह मिल रहा है वीव फी 15 प्रो में नहीं मिल रहा है अब बात करते हैं बेंचमार्क स्कोर की तो यहां पर मेरे को मिलता है एक लाग 770,404 स्कोर वी 15 प्रो में और गूगल पिक्सल में मिलता है एक लाख सततर हजार 905 तो Google Pixel यहां पर जीत जाता है 501 के स्कोर से बात करूँ प्रोसेसर की तो आपको देखने को मिल जाता है पिक्सल में Snapdragon 821 और Snapdragon 675 V15 Pro में तो जो Snapdragon 675 है वो काफी नया प्रोसेसर है गूगल पिक्सल से, PUBG से और Camera Department में Camera Department में और PUBG में Google Pixel क्लियरली जीच जाता है Vivo V15 Pro से तो तीन साल बात भी है flagship device लेना बिल्कुल ठीक रहेगा मेरी opinion में और अभी मैं बात करूँ इनकी market rate की तो Google Pixel तकरीवन आपको 10-12,000 रुपे का मिल जाएगा और उसके बाद आपको V15 Pro इस ताइम पर नया 28,000 रुपे कुछ का है सम्तिंग डिसकाउंट वगरा लगा के 26-27,000 रुपे तक का मिल जाना चाहिए तो मेरी opinion में Google Pixel जादा बेटर डिवाइस है थोड़ी सी जादा अच्छी performance दे देता है तो almost मुझे तो same experience मिला है मतलब 3 साल के अंदर जो पहले 60,000 रुपे का फोन आता था अब वैसी performance आपको 28-30,000 रुपे के फोन में देखने को मिल जाती है 2019 में तो फरक तो आ रहा है और in future आप लोग समझ सकते हो के budget smartphone भी 2-3 साल पहले के flagship devices को beat कर पाएंगे बीट नहीं कर पाएंगे तो at least compare कर पाएंगे, compete कर पाएंगे उन smartphone के साथ तो दोस्तो ये था Vivo V15 Pro और ये था Google Pixel Google Pixel 1 है ये 2-3 नहीं है तो 2016 का flagship है लेकिन स्टिल यहाँ पे Vivo V15 ने इसको पूरी टक कर दियो और in some cases हराया भी है क्योंकि इसमें आपको पूरी display देखने को मिलती है जो इस पे तो नहीं देखने को मिलती साथ ही साथ इसका camera थोड़ा अलग feature वाला है और थोड़ा सब better low light में है लेकिन bokeh feature की बाप करो तो Google Pixel यहाँ पे जीच जाता है दोस्तों आप सभी को वीडियो पसंद आई होगी और लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दो वीडियो को और साथ है साथ कमेंट में पताना आपको क्या लगता है गूगल पिक्सल जादा अच्छा था या वीव वी 15 प्रो दोस्तों मेरा नाम है प्रेंस मैं मिलता हूं सभी को एक लिए एक्साइटिंग वीडियो में बाई बाई